ओम शांति। आज आपका पचासवें दिन का वरदान और इस वरदान में परमपिता परमात्मा हमें अपने मेहनत या पुरुषार्थ पर लगातार आगे बढ़ने के लिए हमें समझाते हैं कि हम कैसे उन निशानियों को पकड़े कि हम आगे बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे हैं। और जान तो लिया हमने कि मैं कौन हूँ और मेरा कौन है। कहने का मतलब मैं स्व का परिचय पहचान गई आत्मा और मेरे परमपिता परमात्मा को भी पहचान गई। लेकिन क्या सिर्फ़ वही काफ़ी है कि उससे भी ज़्यादा कुछ और है पुरुषार्थ ताकि हम सफलता की तरफ़ आगे बढ़ते चलें? तो आइए देखें, आज परमात्मा पिता शिव बाबा हमें कहते क्या है? बाबा कहते हैं इस वरदान में, नॉलेज की लाइट माइट द्वारा, नॉलेज की लाइट प्रकाश और माइट ताकत, शक्ति, पावर द्वारा अपने लक को जगाने वाले, अपने लक को हम लकी तभी बन पाएँगे जब नॉलेज की लाइट माइट को इस्तेमाल करेंगे। जगाने वाले सदा सफलता मूर्त भवा। तो बाबा यहाँ पे सदा का वर्ड को अंडरलाइन कराते हैं, सदा सफलता मूर्त। तो इसको विस्तार में लेके जाएँ, जो बच्चे नॉलेज की लाइट और माइट से आदि मध्य अंत को जानकर, आदि मतलब ये शुरुआत कब हुआ था ड्रामा का, मध्य मतलब इस ड्रामा के बीच का समय, इंटरवल का समय, द्वापर युग, जहाँ से हम आत्माएँ पाप आत्मा बनना शुरू हुई। हमने विकार और विकारों के वशीभूत होने का हमने अपना पार्ट प्ले करना शुरू किया, उसको मध्य कहते हैं। और अंत मतलब कलयुग का अंत कब होगा, उस समय का ज्ञान सब कुछ पहचान जाए जो कि परमात्मा आकर के धरती पर हमें बताते हैं, को जानकर पुरुषार्थ करते हैं, उन्हें सफलता अवश्य प्राप्त होती है। मतलब कि हमें पता है कि भविष्य क्या है तो उसके अनुसार हमें क्या करना है अभी। पास्ट में क्या किया, कितने पाप किए, उनको मिटाना है हमें। मध्य मतलब जो पाप हमने शुरू किए, किस प्रकार के किए, वो सब कुछ हमें जानकारी है, उसका बोझा हमारे ऊपर है। और अंत अब समय कितना बाकी है, जिसके अनुसार हमें कितनी सीरियसनेस और कितनी तीव्र गति से हमें आगे बढ़ना है, उस सबका ज्ञान है। हम त्रिकालदर्शी, तीनों काल जानते हैं, आदि, बिगनिंग, मध्य और अंत। तो बाबा कहते हैं सफलता प्राप्त होना भी लक की निशानी है। आप तभी लक हुई लकी कहलाए जाएँगे जब आप सफल होंगे। लेकिन उसके लिए क्या चाहिए? नॉलेजफुल बनना ही लक को जगाने का साधन है। नॉलेजफुल का मतलब ये नहीं सिर्फ कि हमें ज्ञान पता चल गया, लेकिन नॉलेज के अनुसार अपने लक्ष्य और अपने लक्षण होना, कि चलना भी वैसे ही और लक्षण भी वैसे ही दिखाना, बनना ही लक को जगाने का साधन है। नॉलेजफुल बनना ही लक को जगाने का साधन है।
है ना, कुछ आत्मा इस इस पुरुषार्थ में आकर के, आध्यात्म में आकर के अपने आप को लकी नहीं मानते हैं। कुछ कहते हैं कि या तो हम लेट आए, या तो हमने परमपिता परमात्मा, या हम मधुबन या माउंट आबू जा नहीं पाए, या हम बड़ी बड़ी दादियों के साथ में रह नहीं पाए, उनके साथ में हम मिलन नहीं हो पाए हमारा। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि मेरे साथ का सूक्ष्म मिलन भी बहुत बड़ा लक है, अगर आप इस ज्ञान को पहचान लो और समझ लो गहराई से। तो ज्ञान को पहचानना ही मतलब परमात्मा को पहचानना। सो बाबा कहते हैं नॉलेज सिर्फ रचयिता और रचना की नहीं। रचयिता कौन है? स्वयं परमपिता परमात्मा। उनकी नॉलेज की हाँ ठीक है, कौन है वो, पॉइंट ऑफ लाइट है, डिवाइन लाइट है, एनर्जी है, सिर्फ वह नहीं। और रचना मतलब कि हम आत्माएं, हमें कैसे उन्होंने पतित से पावन बनाया था, ये चक्र में देवी देवता कब थे, वो कैसे विकार में जाने शुरू हुए और अब वो कहाँ हैं, अब वो फिर से कैसे पुरुषार्थ करके फिर से पवित्र कैसे बन रहे हैं। सिर्फ ये नहीं, रचना की सिर्फ नहीं, लेकिन नॉलेजफुल अर्थात हर संकल्प, मतलब कि जो बाबा ने हमें श्रीमत दी है कि हमारे संकल्प कैसे चलने दिए दिन भर, सुबह से लेकर के शाम तक, सोने तक, हर शब्द मुख से क्या निकलता है वही आदत बन जाती है, वही हमारा स्वरूप बन जाता है। और हर कर्म में ज्ञान स्वरूप हो, जो कर्म करें उसमें भी क्या हो, परमात्मा की दी हुई डायरेक्शन श्रीमत दिखाई दे, स्वरूप दिखाई दे, तब सफलता मूर्त बनेंगे। सिर्फ ज्ञान होने से नहीं कि ये रचता कौन है और उनकी रचना क्या है, सृष्टि चक्र पता चल गया, कल्प वृक्ष पता चल गया हमें, है ना, परमात्मा कहाँ से आते हैं, परम धाम कहाँ है, वापस कहाँ जाना है, सिर्फ पता चल गया तो उससे ही नहीं। तो आप कहते हैं अगर पुरुषार्थ सही होते भी, आप पुरुषार्थ कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, आप सुबह अमृत वेला से लेकर शाम तक कर रहे हो, पुरुषार्थ सही होते भी सफलता नहीं दिखाई देती। सफलता मतलब क्या होगी कि आप बहुत आत्माओं की सेवा कर रहे हैं या आप आगे बढ़ रहे हैं, आप ऊपर नीचे भी हो रहे हैं लेकिन आप फिर भी छोड़ रहे नहीं है परमात्मा के इस ज्ञान को और आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो पुरुषार्थ सही होते भी सफलता नहीं दिखाई देती है तो समझना चाहिए कि यह सफलता नहीं, यह असफलता नहीं, कि आप फेल नहीं हो रहे हो। परिपक्वता मतलब कि आप और स्ट्रांग बन रहे हो गिर के फेल होकर के आगे बढ़ने का, आप स्ट्रांग बन रहे हो अंदर से और बाहर से। ये परिपक्वता का साधन है कि सफलता तो आगे आनी ही है, लेकिन अभी मुझे अंदर और बाहर से स्ट्रांग बनते जाना है, तो ये उसकी निशानी है। तो दिल शिकस्त होने की जरूरत नहीं है। तो इस वरदान को गहराई से समझें, इस आध्यात्मिक मार्ग में हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है। केवल परमात्मा कौन और मैं कौन और सृष्टि चक्र का राज सिर्फ वो नहीं, लेकिन हमारे मन, बोल और कर्म कैसे होने चाहिए उसका भी ज्ञान परमात्मा ने हमें दिया है ब्रह्मा कुमारी इसमें। तो इसके साथ आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।